दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे BFUHS nursing, जिसके Bsc Nursing और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। दोस्तों जिसे PPMET Punjab Paramedical Entrance Test के नाम से भी जाना जाता है, तो उसके Bsc Nursing और पोस्ट बेसिक के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी जानेंगे कि आप कब से इसका ऑनलाइन आवेदन है वो शुरू कर सकते हैं, लास्ट डेट कब तक है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी और आपका साथ ही एग्जाम डेट की भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं Baba Farid university of health science Faridkot की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर। यहाँ पे देख सकते हैं ये 2021 के लिए एडमिशन नोटिस वो जारी कर दिए गए। काफ़ी दिनों से आप इंतज़ार कर रहे थे कि sir Baba Farid university of health sciences के जो एप्लीकेशन फॉर्म है फॉर Bsc Nursing एंड जो पैरामेडिकल कोर्सेज हैं और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के, तो वो कब से स्टार्ट होंगे। तो दोस्तों आप चेक कर सकते हैं Bsc Nursing के लिए और पोस्ट बेसिक Bsc Nursing के लिए और साथ ही बीपीटी, बीएमएलटी और बीएससी मेडिकल कोर्सेज के लिए जो सेशन 2021 के लिए हैं एप्लीकेशन फॉर्म के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं। इसमें दोस्तों हम देखेंगे कि जो डिटेल इसका प्रोस्पेक्ट दिया गया है उस प्रोस्पेक्ट में देखेंगे कि आप कब से कब तक का वो एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, साथ ही इसकी फ़ीस क्या रहेगी और आपकी एग्जाम डेट भी क्या रहेगी। तो दोस्तों आपका ऑफिशियल प्रोस्पेक्ट भी जारी कर दिया गया है। ये आप इवेंट वाले सेशन में आप चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट है वो आपकी पाँच आठ दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो जाएगी। मतलब कि आपकी कल से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो लास्ट डेट है वो आपकी 20 अगस्त 2021 है, तो आपको 15 दिन का ही टाइम दिया गया है। और साथ ही दोस्तों आपका जो एडमिट कार्ड है वो उसकी भी डेट आपको अनाउंस कर दी गई है और आपकी जो एग्ज़ाम डेट है वो भी अनाउंस कर दी गई है। तो जो आपका एडमिट कार्ड है दोस्तों वो आप डाउनलोड कर सकते हैं पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस को और एग्ज़ाम डेट है वो आपकी करवाई जाएगी दोस्तों उनतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को। तो आप देख सकते हैं आपके पास में अगर कल के दिन से अगर काउंट किया जाए तो कितने दिन आपके पास में शेष बचे हैं जिससे आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो मैं आपको पहले से ही बोलता आ रहा था कि दोस्तों सेशंस काफ़ी लेट होते जा रहे हैं। जो भी यूनिवर्सिटी कॉलेजेस हैं जिन्होंने BSc Nursing post basic के पैरामेडिकल के एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डिंग एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ नहीं किए हैं तो बिल्कुल शॉर्ट नोटिस के लिए ही आपको प्रिपरेशन का टाइम देंगे। तो अपनी प्रिपरेशन को आप अभी से ही तैयार रखिए। तो आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका उनतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को करवाया जाएगा और रिजल्ट भी दोस्तों आपका इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो दो दिन बाद में ही आपका रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि जो आपका application form, exam date, admit card और आपका रिजल्ट, ये सारी की सारी प्रोसेस है ये आपके 25 दिन के अंदर अंदर कंप्लीट कर दी जाएगी। तो आप 20 तारीख आपकी लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म की। इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है दोस्तों वो आप देख सकते हैं यहाँ पे three thousand five hundred forty rupees है। ये आपके जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं उनके लिए, जैसे कि जनरल, ओबीसी वगैरह, और जो एससी कैटेगरी से दोस्तों, इसमें केवल स्पेशली मेंशन किया गया है, एससी कैटेगरी के लिए जो फीस है वो आपकी सत्रह सौ सत्तर रुपये केवल एससी के लिए। इसके अलावा जो अदर कैटेगरी है उनके लिए आपके जो फीस रहेगी वो रहेगी तीन हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। और इसमें जो आपकी जीएसटी है अठारह परसेंट वो इंक्लूड करके ही आपको ये फीस बताई गई है। तो दोस्तों ये इवेंट आपको ये बताया गया है कि आपकी जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो कब से कब तक स्टार्ट हो सकती है, तो सारी डिटेल्स में आपको ये जारी कर दिया गया है। तो आपको अपनी प्रिपरेशन में अभी से लग जाना है दोस्तों। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, बाकी की जो अदर डिटेल है, फीस स्ट्रक्चर मैंने आपको सेपरेट वीडियो में पहले ही इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रखी है और मैं आपको अदर वीडियो में सेपरेटली इसकी जो न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया प्रोस्पेक्ट में क्या अपडेट दी गई है तो उसकी भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन समय समय पर प्रोवाइड करवाता रहूँगा। और दोस्तों आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको मैं जैसे ही कल इसकी प्रोसेस स्टार्ट होगी आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है स्टेप बाय स्टेप, तो Complete डिटेल्स में आप अपने लेवल पे भी फॉर्म फिल कर सकते हो। तो वो सारी स्टेप बाय स्टेप में डिटेल्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप उसको फॉलो करके आप अपने लेवल पे फॉर्म को फिल कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो दोस्तों ये आपके लिए इवेंट जारी कर दिया गया है, टाइमलाइन है कि कब कब आपका एप्लीकेशन फॉर्म हुआ है वो आप फिल कर सकते हैं, साथ ही आपकी एग्जाम डेट भी अनाउंस कर दी गई है। और दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो टेंटेटिव लिस्ट ऑफ कॉलेज या सीट की है, सीट मैट्रिक्स पे आप दिया गया है। यहाँ पे जो टोटल कॉलेज की अगर बात करें कि आप इस PPMET exam के थ्रू आप कितनी कॉलेजेस में एडमिशन है वो ले सकते हैं पंजाब में, तो ये 103 कॉलेज है जिसमें आपके गवर्नमेंट प्राइवेट सारे कॉलेज हैं और इसमें यहाँ पे सीट मैट्रिक्स भी दे रखी है। तो इसका, इसका मैं आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है, कितनी प्राइवेट कॉलेज है जिसमें आप एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों। तो आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है दोस्तों, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी टफ हो गया है। कोविड नाइन्टीन के जो अभी समय चल रहा है तो बच्चों ने अच्छी खासी प्रिपरेशन की है और जिन बच्चों ने अभी तक स्टार्ट नहीं किया दोस्तों तो वो अभी से स्टार्ट कर दीजिए। कौन सा स्टडी मटेरियल फॉलो करना दोस्तों, मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको थ्री इन वन बुक जो PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY के लिए बुक है, अगर आप OBJECTIVE BOOK लेना चाहते हैं तो आप OBJECTIVE BOOK और उसके साथ में आपको सब्जेक्टिव बुक जिसमें आपको डिस्क्रिप्टिव चीज़ें मिलेगी, सारी सारी थ्योरी बेस्ड बुक है, तो दोनों बुक्स आप अभी से आज से ही उनको रीड करना स्टार्ट कर दीजिए दोस्तों। अगर आप PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं दोस्तों तो आप उन बुक्स को ज़रूर आप अवेल कीजिए और उनके बेसिस पे अपने अगर आप प्रिपरेशन करेंगे दोस्तों, जैसा कि PGIMER में मैंने आपको कुछ बच्चों ने उसको फॉलो किया था तो उनका अच्छा स्कोर, अ, भी उन्होंने गेन किया था और उससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आउट नहीं आया था। तो उसको आप किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक तो थ्योरी बेस्ड बुक है और एक OBJECTIVE BOOK है, दोनों का लिंक दे रखा है। थ्योरी से आप अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं, OBJECTIVE BOOK से आप जैसे ही आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, आपने एक चैप्टर रीड किया, उसके तुरंत बाद में आप अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लगा सकते हैं। वहाँ से आप समझ सकते हैं कि आपका जो एक चैप्टर आपने Complete किया, कौन सा टॉपिक आपका वीक है और उसको आप दोबारा से शॉर्ट नोट्स बना के उनको रिवाइज कर सकते हैं। तो आपका थ्योरी बेस्ड और OBJECTIVE दोनों बुक्स आप अवेल करके अच्छे से प्रिपरेशन करते हो, 25 डेज में आपका Complete प्रोसेस हो जाएगी दोस्तों। तो आप 20 डेज में उनको अभी से स्टार्ट कर दीजिए और डेली बेसिस पे अपना एक शेड्यूल बना के उनको फॉलो कीजिए। तो आप उन बुक्स को कैसे अवेल कर सकते हो दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है थ्योरी बेस्ड और OBJECTIVE का। अगर आप उन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये दोनों बुक है, ये थ्री इन वन है, physics chemistry biology complete syllabus आपका NCERT बेस्ड है, जो आपका सिलेबस दिया गया है उस बेस पे तीनों ये बुक्स है, इनको कंपाइल करके बनाया गया। दोस्तों ये आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको ये थ्योरी बेस्ड है, इससे आप अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकते हैं। OBJECTIVE BOOK से आप जैसे ही चैप्टर रीड किया उसके आप OBJECTIVE लगा के अपनी जो वीकनेस है उसको आप दूर कर सकते हैं। दोस्तों करना क्या है, आपको टू डबल नाइन में आपको ये थ्योरी बेस्ड और टू डबल नाइन में आपको ये OBJECTIVE BOOK आप दोनों अवेल कर सकते हैं बिल्कुल मिनिमम कॉस्ट में। अगर आप ये सिक्स बुक्स इलेवंथ और ट्वेल्थ NCERT बेस्ड जो आपका सिलेबस, अगर इन सिक्स बुक्स को भी आप अगर परचेज करते हैं तो दोस्तों आपका फाइव हंड्रेड टू सिक्स हंड्रेड का आपका इसमें आपका चार्जेज लगता है। तो ये बिल्कुल मिनिमम कॉस्ट में है। अगर आप इसको अच्छे से रीड करते हो इन दोनों बुक्स को तो दोस्तों मैं हंड्रेड परसेंट आपको श्योरिटी देता हूँ कि आपका अगर BFUHS में अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज भी लेना चाहते हैं बेस्ट से बेस्ट, तो वो आपको अच्छे स्कोर आप गेन करके उसको भी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही बाई पे क्लिक करेंगे थ्योरी बेस्ड बुक पे, तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होके आएगा, जहाँ पे आपको इस बुक का ये इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे आपको अपने नेम फिल करना है, ईमेल फिल करना है और आपके जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है वो फिल करनी है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। ये डिटेल्स फिल करने के बाद नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, फ़ोनपे से, पेटीएम से या आप net banking, debit card, credit card से पे करके आप जो पीडीएफ फॉर्मेट में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक है, पीडीएफ फॉर्मेट में आप डाउनलोड करके ही इसको स्टडी कर सकते हैं। और एक लिंक दोस्तों इस बुक को डाउनलोड करने का आपके मेल पे भी जाएगा, जो आपने यहाँ पे फिल की है उस मेल पे भी जाएगा, यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इन दो बुक्स को फॉलो करके आप बिल्कुल शॉर्ट टाइम में अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हैं और आप अच्छे स्कोर गेन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट आई थी, बाकी की अगर कोई भी अपडेट आएगी, कोई भी आपका इश्यू है, कोई भी डाउट है, चाहे वो आपका सीट मैट्रिक्स से रिलेटेड हो, फीस स्ट्रक्चर हो या काउंसलिंग से रिलेटेड, मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और मैं पूरा प्रयास करूँगा कि आपका जो भी डाउट है उसका मैं सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करवा सकूँ। या मुझे आप इंस्टाग्राम टेलीग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। इंस्टा और टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।